हम लोग shrimad bhagavad gita के तेरहवें अध्याय के तेरहवें श्लोक को पढ़ रहे हैं। मान लो अर्जुन कृष्ण को कहें कि तेरी बात क्यों मानूं, <laughs> तेरा, तो भगवान कहेंगे तेरा क्या लाभ होगा इस तेरह तेरह श्लोक से। तो आपने सुना था कि बीस ज्ञान के साधन भगवान ने बताए थे आठ से बारह में। इस जगत में आप देखिए, कभी भी कोई व्यक्ति ज्ञान प्राप्ति के लिए प्रयास करता तो उससे पहले ये सोचता है इस ज्ञान से फायदा क्या होगा। अगर कोई फायदा नहीं होगा तो ज्ञान को वह नहीं स्वीकार करता है। तो ये बड़ा आवश्यक हो जाता है समझाना कि इस ज्ञान को जान करके होगा क्या। भक्ति में एक बहुत बड़ी दिक्कत ये है, दिक्कत नहीं है मतलब हम लोग की दिक्कत ये है कि इस जगत में कोई भी चीज़ करते हैं तो उसका लाभ सीमित होता है तो समझ में आ जाता है, लेकिन जिस चीज़ का जिस वस्तु का लाभ असीमित हो वो बात समझ में नहीं आती है। इसलिए इसको बार बार सुनना जरूरी है। मान लो कोई कहे कि हमें कोई डांटे और हम अमानी हो जाएं तो उससे हमें क्या लाभ होगा, या हम सहन कर लें तो उससे हमें क्या लाभ होगा। सब था ना, अमानित्व, दम्भित्व, अशांति, सहन कर लेना अपमान को। तो कोई हमारा अपमान करे तो हम क्यों सहन करें, नहीं मुंह तोड़ देंगे। <laughs> अगर ऐसा भावना हम मन में रख रहे हैं तो ज्ञान उत्पन्न नहीं होगा। तो यानी ज्ञान के लिए प्राइस पे करना पड़ेगा, सहन करना होगा। तो अब उस ज्ञान के साधन के द्वारा जो ज्ञान हो जाएगा उससे क्या लाभ है, वह श्लोक का वर्णन है मेरे पीछे। यह श्लोक वर्णित करता है। ज्ञेयं यत्तत् प्रवक्ष्यामि यज्ञात्वामृतमश्नुते।
ज्ञेयं यत्तत् प्रवक्ष्यामि यज्ञात्वामृतमश्नुते।
अनादिमत्परं ब्रह्मन् न सत्तन्नासदुच्यते।
अनादिमत्परं ब्रह्म न सत्तन्नासदुच्यते।
ज्ञेयं यत्तत् प्रवक्ष्यामि यज्ञात्वामृतमश्नुते।
ज्ञेयं यत्तत् प्रवक्ष्यामि यज्ञात्वामृतमश्नुते।
अनादिमत्परं ब्रह्मन् न सत्तन्नासदुच्यते।
अनादिमत्परं ब्रह्म न सत्तन्नासदुच्यते।
बोलिए।
ज्ञेयं यत्तत् प्रवक्ष्यामि यज्ञात्वामृतमश्नुते।
ज्ञेयं यत्तत् प्रवक्ष्यामि यज्ञात्वामृतमश्नुते।
अनादिमत्परं ब्रह्म न सत्तन्नासदुच्यते।
अनादिमत्परं ब्रह्म न सत्तन्नासत न सत्तन्नासतुच्यते। बहुत अच्छा श्लोक है। अब मैं तुम्हें ज्ञेय के विषय में बतलाऊंगा। ज्ञेय मतलब हुआ है जिसे ज्ञान के द्वारा जाना जाए। वो ज्ञान नहीं था, मैंने गलत बोल गया था शुरुआत में, मतलब पिछले पहली क्लास में जो आठ श्लोक कि ज्ञान के ज्ञान के बारे में बता रहे ना, ज्ञान के साधन के बारे में बता रहे हैं, और ज्ञान से जो जाना जाए उसको अब बताएंगे। अब मैं तुम्हें ज्ञेय के विषय में बतलाऊंगा जिसे जानकर तुम नित्य ब्रह्म का आस्वादन कर सकोगे। यह ब्रह्म या आत्मा जो अनादि है और मेरे अधीन है, इस भौतिक जगत के कार्य कारण से, कारण नहीं कारण होना चाहिए, कार्य कारण से परे स्थित है। ये कौन है?
रॉन्ग, ध्यान नहीं पड़ा, आप ध्यान से नहीं पढ़ा। यह ब्रह्म या आत्मा जो अनादि है और जो मेरे अधीन है, तो मतलब जीवात्मा, आप, मैं, अधीन है। तो देख लीजिए, अब सब लोग ऐसे आते हैं, ऐसे प्रभु जी समझाएंगे हमें दिमाग लगाने की क्या जरूरत है, दिमाग लगाने के लिए इनको पेमेंट किया जा रहा है, डोनेशन दी जा रही है इनको <laughs> दिमाग लगाने के लिए, हमें क्या जरूरत दिमाग लगाने की <laughs> है कि नहीं? तो सामने वालों को थोड़ा टॉर्चर करना पड़ेगा ना। <laughs> तो इधर तो समझ रहे ना, मेरे अधीन कौन है, मेरा बोल कौन रहा है ये श्लोक, भगवान बोल रहे हैं, तो मेरे अधीन का मतलब तो जीवात्मा होगा ना। यानी अपने को जान करके जीव सुखी हो जाएगा, जो इस भौतिक जगत के कार्य कारण से परे स्थित है। तो देखिए कार्य क्या है, इफेक्ट। महतत्व ऑनवर्ड सब कुछ कार्य है, और कारण क्या है, प्रधान, जिसमें नाम और रूप आदि कुछ नहीं है। महतत्व इफेक्ट है, कार्य है प्रधान का। प्रधान पर भगवान दृष्टिपात करते हैं तो उससे फिर महतत्व की सृष्टि होती है। जिस चीज की सृष्टि हो गई वो होगा कार्य। और उसके बाद एक के बाद एक कार्य कारण बनता चला जाएगा, महतत्व से अहंकार, अहंकार से फिर पंच महाभूत इत्यादि इत्यादि, वो सब आगे होता रहेगा। तो वहां सभी में कार्य और कारण का संबंध है। यानी कि किसी एक पॉइंट, इंग्लिश में फिजिक्स में कहते हैं time T is equals to capital T, यानी किसी एक समय महतत्व की सृष्टि हुई थी। कितने एक समय का मतलब हुआ ब्रह्मा जी के सृष्टि के पहले मान लीजिए, मतलब ब्रह्मा जब भगवान ने निश्वास किया ब्रह्मांड अस्तित्व में, वही वही समझ लीजिए, वही टाइम मान लीजिए। तो महतत्व अनादि है। तो लोग चुप, अब क्या उत्तर दें, कि कौन किसके पक्ष, महतत्व अनादि है कि नहीं है? महतत्व अनादि नहीं है, उसकी आदि है, क्योंकि वह प्रधान से आता है, प्रधान अनादि है। वरुण प्रभु, प्रधान अनादि है कि नहीं है? प्रधान अनादि, प्रधान की सृष्टि कभी नहीं होती है, लेकिन फिर भी प्रधान से परे जीवात्मा है, क्योंकि प्रधान सचेत नहीं है, वह प्रकृति के गुणों का इकट्ठापन कह सकते हैं, नॉन कॉन्शियस। रजोगुण, तमोगुण और सतोगुण की साम्य अवस्था को प्रधान कहते हैं, इसकी सृष्टि कभी नहीं होती है, तो यह भी अनादि, लेकिन यह सचेत नहीं है, तो इससे परे हम सब लोग हैं। ये सब सुनने से बहुत लाभ होता है, क्योंकि हम लोग अत्यंत तुच्छ विषयों को सोच सोच करके घबराते रहते हैं, यह हो जाएगा वह हो जाएगा, जबकि हमारे संग कुछ भी नहीं होता। और हमें, हम सभी लोगों को चिंता रहती है आगे कैसे चलेगा, आगे कैसे होगा, ये होगा वो होगा। जिस चीज़ के स्थायित्व की आप बात सोच रहे हैं, यानी देह की, वो तो हम चाहे कुछ भी कर लें स्थायी रहने वाला ही नहीं है। सबने समझ लिया इस बात को? चाहे कितना भी धन हो, हमारा देह स्थिर नहीं रहने वाला, ये भौतिक देह। तो इस प्रकार की चिंता तो अनावश्यक है, और हम कभी नष्ट होने वाले नहीं।
तब इसका मतलब ये नहीं कि हम लोग अपना व्यवस्था नहीं चलाएंगे, सब लोग करते हैं व्यवस्था, लेकिन अनावश्यक चिंतन कर, चिंता करने से हम अपना समय व्यर्थ कर रहे हैं। भागवत में तो ये बोला गया ना, तस्यैव हेतु प्रयतेत को विदा, केवल जो बुद्धिमान व्यक्ति वो केवल उसी चीज़ के लिए प्रयास करेगा जो उसको ऊपर से लेकर नीचे लोगों तक भ्रमण करने पर भी नहीं मिली है भगवान की भक्ति। क्लियर? चलिए, यत, यत मतलब जो, ज्ञेयम जानने योग्य है, अर्थात बाकी सारी चीजें जानने योग्य नहीं है, क्योंकि भगवान ने पहले बोल दिया अज्ञान अन्यथा बाकी सब कुछ अज्ञान है। यज ज्ञात्वा जिसे जानकर अमृतम अश्नुते मोक्ष प्राप्त करता है। अमृत जो नहीं मरता। हम लोग बार बार मरण को प्राप्त क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हम अपने को नहीं जान रहे हैं। किसको जान रहे हैं? देह को जान रहे हैं। कुछ मात्रा में देह को भी नहीं जान रहे हैं। We want, we हम जान रहे हैं सेंस ग्रेटिफिकेशन को। हम केवल इंद्रिय तृप्ति को जानते हैं और कुछ नहीं जानते। कहाँ खाएंगे, कहाँ सोएंगे, यही सब चीज़ जानते हैं। और इसकी जानकारी से क्या होगा? फिर एक पिच पे आपको लैंड करना, हम सबको लैंड करना पड़ेगा, नई पिच, और फिर वहाँ बैटिंग करो, फिर इंद्रिय तृप्ति, डिफरेंट सेट ऑफ सेंसेस और different set of sense gratification, काम वही। तो जो व्यक्ति आत्मा को जान लेता है, आत्मा के सुख को समझ लेता है, वह इंद्रिय तृप्ति में नहीं लगेगा। तो दो बातें हैं, अमृत का एक अर्थ है कि नहीं मरने वाला, और अश, अश का मतलब होता है भोजन करना। तो अश्नुते मतलब चखना, अर्थात प्राप्त करना। बिना प्राप्ति के तो चखेंगे नहीं। तो अमृतम अश्नुते का मतलब है कि ऐसा सुख प्राप्त करेगा जो मरणशील नहीं हो, भगवान के धाम की प्राप्ति करेगा। सीधी सीधी बात यह है। तत् उसे प्रवक्ष्यामि, वक्ष्यामि मतलब बोलता हूं, और प्रवक्ष्यामि इतने अच्छे से बोलता हूं कि समझ में आ जाएगा। बहुत अच्छे से टीका करी गई है। वक्ष्यामि मतलब बोलता हूं, और प्रवक्ष्यामि मतलब बढ़िया से, प्रकृष्ट ना वक्ष्यामि, बहुत अच्छे से बोलूंगा कि ठीक ठीक समझ में आए, कभी ये कंफ्यूजन ना रहे कि मैं भी भग-, मैं जीवात्मा भी भगवान है। इस तरह की गोल मोल वाली भाषा को प्रवक्ष्यामि नहीं कहा जाएगा। एकदम क्लियर समझ आएगा कि जीवात्मा कौन है। प्रकृष्ट रूपेण कहूंगा, तत् यानी वह, अनादि मतलब नित्य, इसकी शुरुआत नहीं है, मत परम अर्थात मेरा आश्रित अर्थात मेरा सेवक, ब्रह्म, ब्रह्म मतलब आत्मा, न सत, सत का मतलब कार्य, तो न सत मतलब वह कार्य नहीं है अर्थात कार्य के परे है, इस जगत के किसी भी इफेक्ट के परे है। पृथ्वी, जल, वायु, अग्नि, आकाश, अहंकार, मन, बुद्धि, सब इन सब के परे आत्मा है। तो इसलिए हो गया कार्यातीत। समझ में आ गई बात? तो फोन कहाँ है? फोन है?
अच्छा नहीं नहीं वो नहीं बोल रहा हूँ मैं, आपके आगे कुछ हो गया क्या? ओके ओके ओके। ये ना सत समझ में आ रहा है। सत का मतलब होता है इफेक्ट, महतत्व, और महतत्व के आगे जितने भी हो रही सृष्टि वो सत में आ जाएगा। तो मैं पूछूं कि क्या आत्मा महतत्व है? नहीं है। तो ना सत, तो सत में आप शब्द चेंज करते जाइए, ना महतत्व, ना अहंकार, ना तन्मात्रा, ना पंचमहाभूत, न इंद्रियां, ना मन, ना नियामक देवता, ऐसा जीवात्मा कुछ भी नहीं, सबसे परे है। इजी समझ आ गई बात? नहीं आ रही समझ आ रही? We don't belong to any of the categories created in this material world. ठीक, ओके। ना असत, ना असत का मतलब है कि कारण भी, कारण से भी परे, अर्थात प्रधान से भी यह जीवात्मा परे है। उच्यते मतलब कहा जाता है। ज्ञेयम यत् तत् प्रवक्ष्यामि, जो ज्ञेय है तत् उसको मैं बढ़िया से कहूंगा। क्यों कहेंगे? यज ज्ञात्वा, जिसको जानकर अमृतम अश्नुते, अमृत को चखता है, मोक्ष प्राप्त करता है। क्या है वो? अनादि। ये वर्णन हुआ। क्या यह वर्णन हुआ जीवात्मा का? हुआ ना अनादि, वेरी गुड। मत परम वर्णन हुआ, भगवान का आश्रित, और ब्रह्म, ये तीन वर्णन हुए। पॉजिटिव वर्णन, अनादि, मतपरम, ब्रह्म, भगवान का शाश्वत सेवक है। न सत, न तो वह कार्य है, न असत अर्थात न ही वह कारण है, ऐसा वह कहा जाता है। गीता भूषण टीका बड़ी सुंदर टीका है। ज्ञान प्राप्ति के साधन का वर्णन करने के बाद अब भगवान यह सिखा रहे हैं कि इन साधनों के द्वारा क्या ज्ञेय है। मैं जीवात्मा के विषय में कहूंगा जिसको इन साधनों के द्वारा जाना जाता है या अनुभव या अनुभूत किया जाता है। तो जो दस हमने साधन, सॉरी क्षमा कीजिएगा, बीस साधन सुने थे, उससे आत्मा का अनुभव होगा। तो अब आप समझ रहे होंगे कि एक प्रश्न कभी आप हम करते हैं किसी भक्त से कि हम लोग हैं आत्मा यह सुनते हैं, लेकिन इसका अनुभव कैसे होगा? तो उत्तर क्या है? bhagavad gita के आठ से बारह को हम अपने जीवन में पालन करेंगे तो हमें अनुभव होने लगेगा। सिंपल। अव्यभिचारिणी भक्ति से मुख्य था और बाकी सारे अमानित्वा, धम्बित्वा, शांतिरार्जवम इत्यादि। जैसे एक बात सोची ना, हम लोग सोचते हैं कि अगर कोई हमसे छल कर रहा है, हम अपनी बात बता देंगे तो हम हमारा तो नुकसान कर देगा। वो किसका नुकसान कर देगा?
तो जब हम सरल होना शुरू कर देंगे तो एक बात धीरे धीरे मन में डिसेंड करने लगती है कि भाई हमारा नुकसान कर ही क्या सकता है, हमारा नुकसान है ही क्या, हम लाए तो कुछ साथ में थे नहीं और लेके कुछ जाएंगे नहीं, तो बीच में कौन हमारा कुछ नुकसान कर सकता है। देखिए, इसका मतलब यह नहीं है कि हम लोग अपनी चीज़ों का ध्यान नहीं रखेंगे, ऐसा बस मोटरसाइकिल पर ताला भी लगाएंगे क्या, जिस नहीं है, <laughs> you are not irresponsible because चीज़ें भगवान की हैं। लेकिन ये जो भय बना हुआ है कि हमारा ये नुकसान कर देगा, हमारा वो नुकसान कर देगा, ये हो जाएगा, इससे व्यक्ति बच जाता है। प्रवक्ष्यामि अर्थात ऐसा वर्णन जिससे यह विषय सुबोध हो। मतलब जैसे मैं बताता हूं आपको, हमको उस सच्चिदानंद की प्राप्ति करनी तो उस उस करते रहेंगे तो क्या समझ में आएगा, कौन उस। तो कभी कभी बातें गोल मोल करके बोली जाती हैं। हम उस परमात्मा परमेश्वर परम पिता का ध्यान करते हैं, तो अब सब लोग कंफ्यूज हैं कि गुरु जी किसका ध्यान कर रहे हैं, गुरु जी बता ही नहीं रहे किसका ध्यान कर रहे हैं, कौन परम पिता परमात्मा। तो इस तरह की बातें करने से बात समझ में नहीं आती है। और देखिए अभी भगवान की बात बोले तो बिल्कुल स्पष्ट समझ में आ रहा है कि जीवात्मा के बारे में बात हो रही है। तो ये भगवान भगवान की बड़ी सुंदर बात है। यहाँ भगवान प्रवक्ष्यामि कहने का आशय यह है कि एक अच्छे टीचर की तरह वह समझाना चाहते हैं, घुमाना नहीं चाहते हैं। अच्छा टीचर ऐसा, उसका उद्देश्य होता है कि ऐसा पढ़ाया जाए कि स्टूडेंट को समझ में आए। <laughs> बात बहुत सिंपल लगती है, लेकिन आजकल जितने भी आध्यात्मिक गुरु प्राय घूमते हैं उनका उद्देश्य आपको कुछ समझाना नहीं होता है। कहेंगे ऐसा कैसे बोल सकते हैं, तो आप उनसे सुन करके ये जान लीजिए कि जीवन का उद्देश्य क्या है तो बताना। आप कभी ट्रेन में जाते हो और लोगों से डिस्कशन कीजिए स्पिरिचुअली, तो उन्हें कुछ नहीं पता होता कि वो हैं कौन और जीवन का उद्देश्य क्या है। किसी का अनुभव है यहाँ पे, किसी भक्त का? I don't know. वो गुरु जी के पास जाते भी नहीं, गुरु घंटाल उनको बताते ही नहीं है कि वो कैसे जीवन जियो कि तुम्हें ज्ञान प्राप्त हो जाए। कारण क्या कि वो खुद भी जानते नहीं। प्रवक्ष्यामि मतलब वही व्यक्ति बता पाएगा जिसे कुछ पता हो उसके बारे में। आप लोग ऐसा अनुभव करते होंगे, लोग कहते हैं कि हम आध्यात्मिक संस्था से हैं लेकिन इनको पता नहीं। मैंने आपको बताया था ना, एक व्यक्ति इंटरव्यू लेने आए थे, किसी परिवार से थे वो, वहाँ शांति थी कि नहीं पता नहीं, लेकिन समझ गए आप। तो वो, वो हमारा इंटरव्यू ले रहे थे, तो हमने कहा कि भाई ये बताइए भगवान कौन है, भगवान कौन है, हमको नहीं पता। बोले हमको नहीं पता, मैं उनका इंटरव्यू ले रहा था। हमने कहा भगवान कौन है बताओ। तो कहते हैं एक्चुअली हम लोग अच्छे नहीं हैं उतने मेंबर, हमको नहीं पता, गुरु जी को पता होगा। हमने कहा, मेरे सामने एक भक्त जा रहा था, iskcon का ही भक्त था, नया भक्त था। हमने कहा वो इधर आना जरा, भगवान कौन है? <laughs> हमने कहा कृष्ण भगवान है। हमने कहा अच्छा बुरा से मतलब नहीं है, नया बच्चा अनंत भगवान कौन है?
कृष्ण। बताइए, ये बच्चा जो गीता सुनना चाहता भी नहीं, इसको भी पता है कि कृष्ण भगवान है। <laughs> नहीं सुनना चाहते ना, ईमानदारी की बात बोलो, नहीं सुनना चाहते ना, हाँ चाहते हैं? अरे आप तो बीच में रोज नोट्स बनाते रहते हैं कुछ अलग, यार जो भी है। बच्चा बच्चा इस्कॉन का अगर उसको उठाकर बोला जाए कि तुमको पता है भगवान कौन है तो बता सकता है। वैष्णवी आपको पता है भगवान कौन है? इधर है कि नहीं? नहीं ढूंढ देख रही, तुम तो उसी बराबर हो, नहीं पता, पता ही होगा। तो इस प्रकार से आप देखिए कि बच्चे बच्चे को पता है कि कृष्ण भगवान है, और यहाँ इतना घोलमाल चल रहा है, इसका मतलब है कि नहीं पता। तो अब जब गुरु जी को ही नहीं पता चले कैसे मालूम चलेगा? तो भगवान बड़े सुंदर तरह से कह रहे हैं कि ऐसे बताएंगे कि विषय बिल्कुल आसानी से समझ में आ जाए। अब आप ये सोचो, इस जगत की किसी भी वस्तु, किसी भी वस्तु के परे जो वस्तु हो उसको समझना कितना कठिन है। शब्द कितना आसान जबरदस्त है, बात सिंपल लगती है ना। आत्मा बुद्धि के भी परे है। हर वस्तु को हम बुद्धि से समझते हैं क्योंकि बुद्धि से वो वस्तु सूक्ष्म है, अग्रीड? लेकिन आत्मा बुद्धि के परे है नहीं। इंद्रियाणि पराण्याहुर इंद्रियेभ्य परमं मनः। इंद्रियां शरीर से परे हैं, श्रेष्ठ हैं, इंद्रिय से परे मन है, मन से मन से परे बुद्धि है। यह बुद्धे परतस्तु सह, और बुद्धि से परे आत्मा है। तो जो पहले ही स्वरूपतः बुद्धि के परे है उसको समझाना कठिन नहीं होगा। आप बताइए, मैं कहूं कि भाई ये विषय तो हमारी बुद्धि के परे है, तो फिर बुद्धि प्रवेश कैसे करेगी? Is it not amazing <laughs> कि नहीं? तो जो शब्द, जो विषय बुद्धि के परे है उसको भगवान कह रहे हैं प्रवक्ष्यामि, क्योंकि आत्मा भगवान के परे नहीं है। आत्मा के तत्व को भगवान जानते हैं, वो दिव्य हैं, वो आत्मा भगवान की सेवक का है, इसलिए भगवान बता सकते हैं। और इस जगत के महान बुद्धिमान लोगों के परे आत्मा है और वो भगवान की शरण नहीं ले रहे हैं, इसलिए वो आत्मा के बारे में ठीक ठीक वर्णन नहीं कर सकते। क्लियर? तो इसलिए भगवान कह रहे हैं प्रवक्ष्यामि, मैं बता सकता हूं, भगवान बता सकते हैं क्योंकि भगवान आत्मा के स्वामी है, परे है। काफी इंटरेस्टिंग पॉइंट है। देखिए, ये पॉइंट मैं सोच के नहीं आया था। This is why I want to discuss with the devotees. This was not what I suppose to, it was not in the planning at all. अभी ये मेरे को भी बहुत अच्छा लग रहा है, ये तो पॉइंट बड़ा अच्छा निकल के आया, ये बिल्कुल सोच के नहीं आया था। बस इतना बोलता कि सर्वोदय वाक्य पढ़ जाऊंगा, बट ये बहुत, it is something which I have never spoken in my whole life. ये आज पहली बार बोल रहा हूँ, मेरे ख्याल से आपने कभी किसी प्रवचन में बात नहीं सुनी होगी। This is how Krishna always bring something new in this discussions. Krishna बोल सकते हैं, कृष्ण बढ़िया से समझा सकते हैं।
एनीवेज, अमृतम अश्नुते अर्थात मोक्ष लाभ प्राप्त करता है। भगवान श्लोक के अगले भाग में जीवात्मा के विषय में उपदेश देते हैं। देखा था आपने, अनादि मत परम ब्रह्मन न सत न सत उच्यते। अनादि अर्थात इस जीव की कोई आदि अर्थात उत्पत्ति नहीं है और साथ ही इसका कभी अंत नहीं होता, अर्थात यह शाश्वत है, क्योंकि श्रुति ऐसा कहती है। न जायते म्रियते वा विपश्चित, इस ज्ञाता का कोई जन्म या मरण नहीं होता, कठ उपनिषद। अब एक चीज बताइए, किसी चीज की बारे में यह बोलना कि ये अनादि है, तो जो बोल रहा है वह भी तो अनादि के प्लेटफॉर्म पे होगा ना, तब बोल पाएगा। नहीं समझे? अनंत मेरी उम्र कितनी है? मेरी उम्र कितनी है? बिल्कुल सही उत्तर इनका ऐसे। जब इनकी उम्र आठ साल है तो ये, मैं इनसे आठ साल तो बड़ा ही हूँ, तो ये कैसे जानेंगे कि मेरी उम्र कैसे कितनी है? गॉट it? नहीं समझ में आया? जो मुझसे कम ही कम उम्र का है हम अंदाज लगा सकते हैं, आठ साल का है जो भी है, लेकिन जो हमसे ज़्यादा इसका लाइफ स्पैन है उसके बारे में हम कैसे अंदाज लगाएंगे? <laughs> तो इस जगत में तो हम सब जन्म ले रहे हैं, मर रहे हैं, तो शाश्वतता का बोध तो केवल भगवान को है, इसलिए भगवान बड़ी अथॉरिटेटिवली कह रहे हैं कि अनादि। आप देखो, अब यहां एक बात फंस जाएगी, जीवात्मा के स्रोत तो भगवान है, तो फिर जीवात्मा की सृष्टि नहीं हुई होगी। हम लोग कई बार सुनते हैं कि जीवात्मा की सत्ता भगवान पर आधारित है, तो ऐसा जीवात्मा भगवान से आया है ऐसा करके सोच लेते हैं, तो सोचेंगे कि भगवान से कभी ना कभी तो आया होगा, उससे पहले जीवात्मा नहीं रहा होगा, लेकिन भगवान की अथॉरिटी पे स्वीकार करना हो कि हम लोग अनादि हैं। इसीलिए तो हम पेट दर्द होता है इस बात पे कि कब आए, कब गिरे, इत्यादि इत्यादि। ये भी आगे श्लोकों से क्लियर हो जाएगा कि हम लोग अनादिकाल से हैं। और आप देखिए, जैसे मैं बोल रहा हूं अनादि, तो आप सोच रहे हैं ऐसा कहीं से शुरुआत हुई होगी, is it not? ये हम लोग बाध्य हैं सोचने के लिए कि कहीं ना कहीं शुरुआत हुई होगी, कहीं तो हम लोग बिगड़ गए होंगे, कहीं तो एप्पल खाया होगा गलत वाला, फॉरबिडन एप्पल कभी तो खाए होंगे। देखिए अब हम लोग अपने ही स्वरूप से कितने च्युत हैं, देख रहे हैं, हम स्वयं अनादि हैं, लेकिन कभी नहीं अनुभव करते कि हम अनादि हैं। हम यही मानते रहते हैं कि हम देह है और देह का आदि होता है। समाव आज हम जब जब कर रहे थे तो कुछ क्षणों के लिए ये ये रेफरेंस फ्रेम आता है ऊपर से कि अनादि काल से मैं जगत में फंसा हुआ हूँ, and then see how what mercy Krishna is there, कि हमें भगवान की भक्ति करने का मौका मिल रहा है। अरे भक्ति में संघर्ष करने का मौका मिल रहा है, इस संघर्ष की प्राप्ति के लिए कितना संघर्ष किए हमको नहीं पता।
कितने जन्म ले लिए, कितना रोए हैं, कितना फूटे हैं, कुछ का कोई हिसाब किताब नहीं है। It's a great fortune that we are allowed to struggle for bhakti. ये बहुत बड़ा भाग्य है कि हमें भजन करने के लिए, संघर्ष करने के लिए मौका दिया जा रहा है। वो अलग बात है कि संघर्ष में शुरू होने से पहले कुछ लोग सो जाते हैं। <laughs> हमको बड़ा अजीब लगता है, क्लास शुरू हुई नहीं, उत्साह से वीडियो ऑन किए ये दिखाने के कि आपकी क्लास इतनी बोरिंग है कि हमको नींद आ रही है। <laughs> व्हाट इज दिस? हम भी करना शुरू करने हैं। आप लोगों को <laughs> अब क्या समझ में आएगा हमको नहीं पता, ऐसे तो कुछ समझ में आने वाला नहीं है। ठीक है, ठीक है, कोई बात नहीं, दो लोग सो रहे हैं, सोने दीजिए, मैं सोने दीजिए। वेरी गुड, मेरठ का नाम रोशन कर रहे हैं। सही है, सही है, आराम से सोइए, कोई दिक्कत नहीं। मुस्कुराते भी <laughs> सो जाते हैं, अच्छा है। अरे वीडियो तो ऑफ करके सो भाई, लाइट तो ऑफ करो कम से कम। तो एनीवेज, अनादि का <laughs> मतलब ये है कि जीव की कोई आदि अर्थात उत्पत्ति नहीं है। तो इसलिए यह कहना कि भगवान ने कभी जीव की सृष्टि की होगी, ये गलत है, ऐसा नहीं होता। और ये कठोपनिषद से भी आता है, न जायते म्रियते वा विपश्चित। इस ज्ञाता का, ज्ञाता मतलब जिसके पास ज्ञान है, ज्ञान शक्ति है, किसके पास है, कौन है वो आत्मा? हम हम सब लोग जान रहे हैं कि हम कुछ श्लोक को समझ रहे हैं और कुछ नहीं समझ रहे हैं, लेकिन ये दोनों ही समझावट है और वह समझावट जो कर रहा है वह अनादि है और उसका कोई नाश भी नहीं होता। यानी कि इंटरेस्टिंग बात है, ऐसा नहीं है कि अनादि हो और अंत हो जाए, आदि भी नहीं है और मर भी नहीं सकता। कि कुछ लोग ऐसा सोचते हैं, ये बौद्ध संप्रदाय के, सारा दुख इच्छाओं की वजह से, इच्छा समाप्त कर दो और इस शरीर को नष्ट कर दो, बस अब तुम्हारी सत्ता ही समाप्त और तुम्हारे दुख भी समाप्त। ऐसे लगता है कि मान लो कि भी आंख में दर्द हो तो क्या करें, आंख निकाल लें, हाथ में दर्द हो तो हाथ काट दे, तो ये कोई सोल्यूशन है नहीं। बड़े सुंदर बात इस संबंध में भक्ति विज्ञान महाराज समझा रहे थे कि यह लोग भगवान को एक क्रूर व्यक्ति के रूप में पोर्ट्रेट करते हैं। क्यों? इस जगत से बाहर निकलने का कोई तरीका नहीं है, एक ही तरीका है कि अपनी सत्ता को ही नष्ट कर दीजिए बस, लेकिन आत्मा की सत्ता नष्ट हो नहीं सकती है। नेक्स्ट, तो क्या ये अनादि तो अनादि तो भगवान भी हैं, तो क्या ये भगवान है? तो मान लो अगर कोई ऐसे डाउट करे तो भगवान तुरंत क्लियर करते हैं, नहीं, ये मत पर अर्थात मेरा सेवक है, मेरे अधीन है, अर्थात मैं इस जीव का स्वामी हूं, क्योंकि श्रुति कहती है प्रधान क्षेत्रज्ञ पतिर गुणेश, मैं इस क्षेत्रज्ञ जीव और भौतिक शक्ति प्रधान का स्वामी हूं। प्रधान मतलब प्रकृति की व्यवस्था जिसमें गुणों की साम्यता रहती है, और गुणेशा गुणों के स्वामी और सभी दिव्य गुणों से युक्त हूं। श्वेताश्वतर उपनिषद छह सोलह। ये भगवान श्री कृष्ण के बारे में बोला जा रहा है। भगवान श्री कृष्ण क्षेत्रज्ञ अर्थात सभी जीवों के स्वामी हैं और प्रधान अर्थात क्षेत्रों के भी स्वामी हैं। स्मृति कथन है कि दास भूतो हरेर एव नान्यस्यैव कदाचन।
जीव भगवान हरि का सेवक है और अन्य किसी का कभी भी नहीं। पद्म पुराण, कितना सुंदर बात है। देखिए इस समय हमारी मजबूरी, इसकी सेवा नहीं करेंगे तो कैसे चलेगा, ये दे रहा है, ये दे रही है, ये हो रहा है, ये कितनी बाध्यता है, बहुत खतरनाक है ये। देह की वजह से है ऐसा नहीं है, देह तो कपड़े की तरह है। मान लीजिए जिस कपड़े, जिस ब्रांड का कोई कपड़ा पहन लेते तो क्या हम ये मानते हैं कि यही, ये हमारे स्वामी हैं? मान लो कोई लेवाइस की जीन्स पहनता है, I am not recommending, I am just saying, तो कोई कहेगा तो कहेगा हम लेवाइस के सेवक हैं। यहाँ मान रहे हैं ना व्यक्ति, जैसे मान लीजिए किसी की बहन की शादी है, हाँ, पाँच लाख रुपए छः लाख रुपए से देने हैं, तो बगल वाले के बारे में सोचता है ऐसा कि बगल वाली भी हमारी बहन है, उसका भी पैसा खर्च करने करेंगे, उसके बगल वाला भी। प्रभुपाद इस जगत कहते ही हैं जगत में कि भाई जगत में बहुत सारे लड़के घूम रहे हैं, बच्चे घूम रहे हैं, तो सभी के प्रति तो हमारी बुद्धि ऐसी नहीं होती कि हमारे बच्चे हैं। तो ये आश्चर्य नहीं होता कि कुछ बच्चों के प्रति हमारी बुद्धि कैसे हो जाती है कि बच्चे हमारे हैं, और बिल्कुल मानने लगते हैं कि हमारे बच्चे हैं। कह दीजिए कि हमारे बच्चों को अपने, अपने बच्चों को अपने बच, अपना बच्चा नहीं मान सकता, या अपने बॉस को अपना मेंटेनर नहीं मान सकता कि ये यहाँ हम नहीं करेंगे तो जिएंगे कैसे। देखिए कम से कम अपने ऐसे हम अपनी भावना को तुरंत उससे बाहर नहीं आ सकते हैं, लेकिन एटलीस्ट स्वीकार तो करें कि हम लोग कंडी-, हमारी कंडीशनिंग को तो स्वीकार करें। मैं तो अपने पे हंस रहा हूँ, जिससे पहले जिस घर में रह रहे थे लिटरली बिजली की भी दिक्कत और कोई हवा का स्कोप नहीं, अच्छा घर है <laughs> यहाँ छोड़ना नहीं चाहते। लिटरली भगवान लात मरवाए वहाँ से। मकान मालिक बोले तीन महीने से बाद हम आ रहे हैं, खाली करिए। ऐसे खराब तरह से नहीं बोले, लेकिन कहाँ रहेंगे, क्या करेंगे, तुरंत ये मन में डाउट आ जाता है कि कहाँ रहेंगे, क्या करेंगे। जीने के लिए सबसे अधिक किस चीज़ की आवश्यकता है बताइए? श्वास। तो श्वास तो फ्री है और बाकी सब चीज़ें महंगी कर दी जाएंगी। मेरा लॉजिक नहीं समझ में आया आपको? जब हवा पर्याप्त मात्रा में है जो जीने के लिए अति आवश्यक है, तो बाकी चीज़ें जो उतनी आवश्यक नहीं है वो भगवान टाइट कर देंगे कि नहीं दो उसको मारने। अगर नहीं, मारना ही होता तो हवा टाइट कर देते, हवा स्तंभित कर देते। देखिए भले ही हम जिस चेतना में वैसे कार्य करें, that's all right, यानी hearing has to be there कि ऐसा बंधन नहीं लगा लेना चाहिए कि व्यक्ति को भजन करने का मौका ही ना प्राप्त हो। हम हैं सेवक कृष्ण के ही, इस पॉइंट से शुरू करके व्यक्ति को शुरू करना होता है कि मैं कृष्ण की सेवा करनी है।
यहाँ जीव को ब्रह्म कहा गया है क्योंकि वह आठ महान गुणों से युक्त है। तो देखिए, अनादि की व्याख्या हो गई, मतपरम की व्याख्या हो गई, अब ब्रह्म की व्याख्या हो रही। बड़ी सुंदर अर्थ है। नोट, ब्रह्म शब्द बृह धातु से आया है, इसका अर्थ है वृद्धि या महान। तो आत्मा को महान क्यों कहते हैं, इसके लिए सुनिए। श्रुति कथन इस प्रकार है, बहुत अच्छा श्लोक है यह आत्मा अपहत पापमा विजरो विमृत्यु विशोको विजिघित्सो पिपासः सत्यकामः सत्य संकल्प सोन्वेष्टव्य सविजिज्ञासितव्य। यह जानना चाहिए कि आत्मा पाप रहित है। तो अब आप कहेंगे यहाँ तो हमारे जीवन में बहुत सारे पाप है, हमारे मतलब हम सभी लोगों के जीवन में कुछ ना कुछ पाप बना रहता है। तो वह पाप किसकी वजह से है? गीता में क्या सुना था आपने? काम, भोग की इच्छा की वजह से। वस्तुतः अगर भोग इच्छा समाप्त हो जाए तो कोई पाप नहीं होगा। That is an external factor जो आत्मा को लगाता है। विजरा मतलब बुढ़ापे से रहित। तो जो लोग वृद्ध हो रहे हैं इस बात को समझ लें कि आप बूढ़े नहीं हैं, और इसीलिए जो लोग यहाँ थोड़े शरीर में वृद्ध हैं, जिनका शरीर थोड़ा वृद्ध है, यह बताएं कि क्या आपको लगता है कि आप वृद्ध हैं? अब लोग हाथ नहीं खड़ा कर रहे हैं क्योंकि कोई मानने को तैयार ही नहीं कि वृद्ध हैं, वो एक अलग बात है, अभी तो हम जवान हैं, is it not, and that's a fact. अच्छा चलिए, जो लोग थोड़े कम उम्र के हैं, आप में से कभी किसी को लग रहा है कि आप परिवर्तित हो गए, या लगता है वही वही व्यक्ति हैं जो लाइक ट्वेल्थ में थे? You might have developed some intelligence, some crookedness also, <laughs> that may be there, लेकिन आत्मा के रूप में हम वही व्यक्ति हैं। अगर शरीर मिल जाए तो फिर कूदने लग जाएंगे, है कि नहीं? ये बड़ी सूक्ष्म बात है अगर आप विचार करें तो। विमृत्यु कभी मरता नहीं। विशोक है, जो शुद्ध आत्मा है उसको कोई शोक नहीं होता, बिना भूख के। ये कौन स्वीकार करेगा? अरे अभी दबा के आए भाई, हम भी नहीं स्वीकार करेंगे, खूब दबा के प्रसाद पाया, तो ये कैसे हो सकता है? और बिना प्यास के, अब बताओ कितना झूठ बोलना, अभी पानी सबके सामने रिकॉर्डिंग है, पानी पिया मैं और कह दे प्यास के बिना कैसे हो सकता है? तो ये सब समझिए, ये देह के धर्म है जिससे हम अपनी पहचान करते हैं, ये हो रहा है। सत्य संकल्प मतलब जो भी संकल्प लेता है वह पूर्ण हो जाता है, और सत्य का मतलब जो भी उसकी इच्छा है वह पूर्ण हो जाती है। छांदोग्य उपनिषद 8:15। तो यह सब हमारी स्थिति है, इसलिए आत्मा को महान कहा जाएगा। अब सोचिए कि ऐसे दिव्य गुण हर आत्मा में हैं और यह वह अनुभव कर लेगा, क्योंकि ये आत्मा को ज्ञेय कहा गया है, किसके द्वारा? उन ज्ञान प्राप्ति की साधनों के द्वारा। मैं समझा पाया मैंने क्या कहा? ये सारे गुण आप अभी अपने में जान पा रहे हैं कि नहीं जान पा रहे हैं? क्या उत्तर होगा? नहीं जान पा रहे हैं।
तो ज्ञान प्राप्ति के जो साधन हैं वह हमारे ही इन गुणों को प्रकाशित कर देंगे। ठीक है, ओके। श्रुति में जीव को ब्रह्म कहा गया है। विज्ञानम ब्रह्म चेद वेदः, यदि कोई आत्मा को ब्रह्म के रूप में जानता है। नोट, यह विभाग दर्शाता है कि विज्ञानमय पुरुष आत्मा है। तैत्तिरीय उपनिषद 2.5.1 ये बात बताई गई थी। अन्नमय कोश, प्राणमय कोश, मनोमय कोश और विज्ञानमय कोश। ज्ञान, ज्ञानमय नहीं, विज्ञानमय कोश और आनंदमय। तो विज्ञानमय जो है वह जीवात्मा है। भगवान भी bhagavad gita में जीव को ब्रह्म कहकर इंगित करेंगे। यथा स गुणान समतीत्यैतान ब्रह्म भूयाय कल्पते, bhagavad gita 14.26। और ब्रह्मभूतः प्रसन्नात्मा न शोचति न कांक्षति, bhagavad gita 18.54। तो आप देख लीजिए कि यहाँ पे जब जीवभूत से वह ब्रह्मभूत होता है, अर्थात अपनी ब्रह्म अवस्था को प्राप्त कर लेता है, तो वह कोई शोक नहीं करता, कोई आकांक्षा नहीं करता। तो अगर हम यह मन में देखें अपने कि अगर किसी चीज़ का शोक है या किसी चीज़ की आकांक्षा है तो अभी हम जीवभूत अवस्था पर हैं। मतलब भौतिक रूप की बात कर रहा हूं मैं। शुद्ध आत्मा को न तो कार्य यानी सत और न ही कारण यानी असत कहा जा सकता है, क्योंकि ये नाम और रूप यानी कार्य के गुण अथवा प्रकृति की व्यक्त अवस्था और नाम और रूप के अभाव कारण के गुण अर्थात प्रकृति की अवस्था की अव्यक्त अवस्था दोनों को ही त्याग चुका होता है। तब कहेंगे ये क्या मतलब हुआ? देखिए, कोई भी इफेक्ट है तो उसका नाम और रूप होना चाहिए। तो अब आत्मा का कोई भौतिक नाम और कोई भौतिक रूप नहीं है, इसलिए इसको आप किस, ये नहीं कह सकते कि इस प्रकृति का कौन सा कार्य है। एक और कारण में नाम और रूप नहीं होते। इस जगत के जो भी नाम और रूप है वो तो सृष्टि किए गए, तो अब कारण में अर्थात प्रधान में प्रकृति की अव्यक्त, अव्यक्त अवस्था में ना तो कारण है, ना तो नाम है ना रूप है। तो आप कहेंगे प्रधान तो नाम है ना, वहां कोई नाम नहीं है, वहां प्रधान को प्रधान बोलने वाला कोई नहीं है बेचारा। <laughs> No name, is it okay? तो इसलिए दोनों वह उससे क्यों परे है बताइए? क्योंकि जीवात्मा कॉन्शियस है, सचेत है, जबकि प्रधान जड़ है। तो इसलिए ना तो हम जीवात्मा को प्रधान कह सकते हैं और न ही जीवात्मा को इस जगत के कोई कार्य के रूप में हम चिन्हित कर सकते हैं। फिर भी जीव का आध्यात्मिक स्वरूप और गुण होते हैं और यह अणु चैतन्य रूप है जिसके आठ गुण होते हैं। अणु चैतन्य मतलब चैतन्य मतलब कॉन्शियस, सचेत, और अणु मतलब बहुत छोटा, बाल के अग्रभाग का दसवां हिस्सा। अब यह भी कितना अचिंत्य है कि इतना छोटा जीव का स्वरूप कैसे हो सकता है।
लेकिन है, और इसीलिए कह रहे हैं कि ये प्रधान से परे है। कार्य या सत का अर्थ है भौतिक जगत में नाम और रूप से युक्त, कारण या असत का अर्थ है नाम और रूप से रहित, अर्थात सृष्टि से पहले या प्रलय की बात की स्थिति। सृष्टि से पहले क्या था? कुछ नहीं था। कौन बोला? कौन बोला कौन से कुछ नहीं वाले कैंप में? सृष्टि से पहले <laughs> क्या भारत एक खोज दे के आए हैं? सृष्टि से पहले प्रधान था और प्रलय के बाद क्या था? प्रधान था। सृष्टि से पहले प्रधान ही था, प्रधान ही था और प्रलय के बाद भी प्रधान ही रहेगा। तो कुछ नहीं नहीं कह सकते आप। ये जरूर कह सकते हो कि नाम और रूप कुछ नहीं था लेकिन प्रधान था, उसे अव्यक्त अवस्था कहते हैं। ठीक है, एक बात इससे पहले मैं बोलूं, आगे पढ़ूं, एक बहुत सुंदर बात बताई है, उसको बताए बिना तो मुझसे रहा नहीं जाएगा। बहुत सुंदर बात, इंग्लिश में लेक्चर है तो आप सब लोग तो समझेंगे नहीं, उसमें कुछ सार पॉइंट आपको बता रहा हूं। परम पूज्य भक्ति विज्ञान महाराज समझा रहे थे कि देखिए, जैसे एक बच्चे का जन्म और उसकी वृद्धि होती है, उसी प्रकार से कृष्ण भावना में भी जब व्यक्ति आता है तो वो बिल्कुल उसकी श्रद्धा एक बच्चे की तरह होती है। बड़ी सुंदर बात बता रहे थे। तो उन्होंने कहा कि जैसे किसी कोई बच्चा है तो वो पैदा होते ही तो अब अन्न ग्रहण नहीं कर सकता है, उसको दूध माँ का मिलता है। तो अब माँ बड़ी निस्वार्थ भाव से उसको प्रेम देती है तो बच्चा वृ-, मतलब पुष्ट होता है। और बच्चे के पास कोई ऑप्शन भी नहीं है माँ के अलावा, है कि नहीं? माँ बहुत ध्यान रखती है कि बच्चे का नुकसान नहीं हो, बच्चा पूरी तरह डिपेंडेंट है। मैं शब्द अंडरलाइन करूंगा, पूरी तरह डिपेंडेंट। अब कोई भी व्यक्ति भक्ति में जब आता है तो वो भक्तों की सराहना करता है, उनको वि-, भक्तों पे विश्वास होता है। तो अगर प्रारंभ से ही उसको उसका ध्यान रखा जाएगा, सिद्धांत ठीक से बताया जाएगा, ठीक से भक्ति मार्ग में ट्रेनिंग दी जाएगी, तो जीवन भर के लिए उसकी तैयारी हो जाती है। It's a brilliant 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 point. This is not, can't imagine what brilliance it is. क्योंकि मैं इस बात को महसूस कर सकता हूँ कि हमें जब हम भक्ति में आए थे तब लीला पुरुषोत्तम प्रभु हों या हम सनक सनातन प्रभु हों, जो भी भक्त थे, they were always at, I can 100% they were always selfless in giving care to me, whatever care they were, never ever tried to exploit, exploit me. कभी मेरे को ऐसा नहीं महसूस हुआ कि मेरा शोषण हो रहा हो, कुछ ऐसा हो रहा हो ना। और प्रभुपाद के ग्रंथों को पढ़कर मैं आया तो वहां भी शोषण का मतलब नहीं है। एक टीचर का उद्देश्य, आध्यात्मिक टीचर का उद्देश्य उस व्यक्ति को बिल्कुल समझना कि ये व्यक्ति हमारे ही वचनों पर चल रहा है, उसे कुछ नहीं पता भक्ति के बारे में। अगर, अगर उसके मन में एक्सप्लॉयटेशन की भावना हुई तो व्यक्ति बिल्कुल म-, खत्म हो जाएगा। वैसे ही जैसे बच्चे को पैदा होने के बाद अगर जहर मिला के दे दिया जाए तो उसकी क्या गति होगी। वेरी अमेजिंग।
Very very amazing. I mean I don't know how much you can, शायद आप लोग अप्रिशिएट कर पा रहे होंगे कि बिल्कुल कुछ नहीं पता रहता ना क्या करना है। दो बजे जब करते हो, तुम्हारा जब दो बजे वाला तमोगुण में है, अब बेचारा घबरा गया, अरे दो बजे तो तमोगुण में है। उनको शास्त्र का तो ज्ञान होता नहीं है, है, है कि नहीं? आप प्राय शुरुआत में देखो, जो टीचर बता देते हैं, जो सीनियर भक्त बता देते हैं, वही मान लेता है। मुझे याद आ रही बात, एक भक्ति चैतन्य महाराज बता रहे थे, शुरुआत में उनके संग था कि उसके संग हमको नहीं पता, कहते कोई भक्त था, वो बेचारा झाड़ू मार रहा था, तो एक डिवोटी आए, बोला ऐसे झाड़ू मारते हो, ऐसे मारो, प्रभुपाद सेड। <laughs> तो वो ऐसा वैसे झाड़ू मारने लगा। दूसरा भक्त आया, ऐसे झाड़ू मारते हो, ऐसे नहीं मारना चाहिए, ऐसे मारो, प्रभुपाद सेड। ओ बेचारा कंफ्यूज कि किधर कैसे झाड़ू मारूं मैं। तो अब इससे मुझे बहुत सहायता प्राप्त हुई। कभी-कभी मैं क्रोधित हो जाता हूँ कि क्या तुम ऐसी बात करते हो, लेकिन नए भक्तों को बहुत सारा फीड मिल रहा होता है हर जगह से। और सोचते यहाँ से कुछ पकड़ लेंगे और वहाँ से कुछ पकड़ लेंगे और कुछ यहाँ से इन्फॉर्मेशन, कुछ वहाँ से इन्फॉर्मेशन, और उसमें वो बिल्कुल कंफ्यूज हो जाते हैं। इसीलिए प्रभुपाद जी बहुत चाहते थे कि ग्रंथों को ठीक से पढ़ें ताकि हम लोग सिद्धांत को ठीक ठीक समझ सकें। This is very, it's very very important. अगर सिस्टमेटिकली प्रभुपाद जी ग्रंथों को पढ़ेंगे तो बिल्कुल कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा कि भक्ति में कैसे प्रगति करनी है। तात्पर्य, भगवान ने क्षेत्र तथा क्षेत्रज्ञ की व्याख्या की। उन्होंने क्षेत्रज्ञ को जानने की विधि की भी व्याख्या करी, वो था ना आठ से बारह में। अब वे ज्ञेय के विषय में बतला रहे हैं, पहले आत्मा के विषय में फिर परमात्मा के विषय में। ज्ञाता अर्थात आत्मा तथा परमात्मा दोनों ही ज्ञान से मनुष्य जीवन, दोनों ज्ञा-, दोनों ही ज्ञान से मनुष्य जीवन अमृत का आस्वादन, दोनों के ही ज्ञान से होना चाहिए। दोनों के ही ज्ञान से मनुष्य, मनुष्य जीवन अमृत का आस्वादन कर सकता है। मतलब आत्मा को समझेगा, परमात्मा को समझेगा। जैसा कि द्वितीय अध्याय में कहा गया है कि जीव नित्य है, इसकी भी यहाँ पुष्टि हुई है। जीव के उत्पन्न होने की कोई निश्चित तिथि नहीं है। मतलब ऐसा नहीं है कि तिथि पता नहीं है। कभी कभी होता है ना कि डेट ऑफ बर्थ बताओ, वो मम्मी ने पथरी जला दी, इस, इसका मतलब जन्म है लेकिन पता नहीं है, है ना। लेकिन यह अर्थ यहाँ पे नहीं ग्रहण करना होगा। मतलब कोई तिथि है ही नहीं, निश्चित तिथि नहीं है का मतलब ये नहीं कि आपको नहीं पता है, किसी को और को पता है, नहीं। अनादि मतलब आदि है ही नहीं, नो स्टार्ट, नो स्टार्टिंग। न ही कोई परमेश्वर से जीवात्मा की प्राकट्य का इतिहास बता सकता है कि ऐसा ना हो कि आप गोलोक जाएं, कोई भगवान मैं आपसे कब आया, भगवान कहेंगे बेटा तुम वापस आ गए, <laughs> यही बहुत है, जानने की जरूरत नहीं कि तुम कब आए। आप लोग कितने लोग कभी इस बात पे हल्का सा भी विचार किए हैं कि हम लोग शाश्वत हैं? एक बार भरतपुर में मैं कार्यक्रम के जाता, जाया करता था, तो एक गृहस्थ भक्त को बता रहा था, तब शादी उनकी नई ही हुई थी, तो मैंने कहा कभी आप सोचे कि आप शाश्वत हैं? प्रभु नहीं, डर लगता है, बिकॉज आसक्तियों से आसक्त हैं।
इतना, उतने ऊपर फ्रेम से आप देखेंगे तो ये छोटी जिंदगी में क्या महत्वपूर्ण है? नहीं, मैं तो मेरे काइंड ऑफ एवरी डे ये मेडिटेशन आता है कि जगत में जो लोग भी कुछ भी भौतिक उपलब्धि कर रहे हैं वो शाश्वत रेफरेंस फ्रेम से क्या उसका महत्व है? कोई महत्व नहीं है। और जो समस्याएं भी हम लेके चल रहे हैं उनका भी कोई महत्व नहीं है। प्रैक्टिकल देख लीजिए कि पाँच दस साल पहले जो समस्या थी वो आपको याद भी नहीं थी। कोई भक्त को याद है दस साल पहले वाली जो समस्या थी? दस साल पहले जो आपकी एक बहुत बड़ी समस्या थी जिसने आपकी आंखों में आंसू भर दिया था, उसकी कितनी याद है आपको? हाँ, एनीवन? कोई चैंपियन इधर है? दस साल, चलो टाइम फ्रेम कम करता हूं, पांच साल ना, दो साल पहले, दो साल पहले आप किस बात पे रोए थे? अट्ठाईस सात दो हजार बाईस को किस बात पे रोए थे? इज इट नॉट इंटरेस्टिंग? कुछ भी महत्वपूर्ण नहीं होता। धीरे धीरे इससे व्यक्ति को, ये आप लोग सोच रहे हो कि मैं बहुत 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 इजी बातें बोल रहा हूँ, काय को भक्ति छोड़ते हैं, प्रभु जी इतनी बड़ी समस्या आ गई, ये हो गया, ये हो गया, वो हो गया, और जो हो गया वो आपको याद भी नहीं रहेगा। हाँ, इतना याद होगा कि सन दो हज़ार बाईस में आप जप कर रहे थे, कर रहे थे ना दो हज़ार साल पहले, इतना तो पक्का था कि सन दो हज़ार बाईस अट्ठाईस सात दो हज़ार बाईस में आपने सोलह माला करी थी। अगर हर दिन करते आए तो याद करने की जरूरत नहीं कि करी थी कि नहीं करी थी, करे ही होंगे। And that is our greatest solace and happiness. जितना इस बात में व्यक्ति स्थिर होगा उतना ही भक्ति में स्थिर होता चला जाएगा। धीरे धीरे करके सुनते सुनते बात समझ में आती कि जो कुछ भी हो रहा है कुछ खास महत्व नहीं है उसके लिए। आप देखना, अब हम बड़ी अजीब सी बात करेंगे, जिस जिस बात को सोच के आप सोच रहे थे कि जिंदा नहीं बचेंगे, आप बच गए जिंदा। <laughs> अब ये थॉट समझ आया क्या कह रहा हूँ? अब ना बचने का मैं, अब तो गया मैं, लेकिन अब देखेंगे बच गए, <laughs> फिर बच गए, फिर बच गए। यानी किसी भी चीज से किस कोई भी व्यक्ति वस्तु आपको परेशान थोड़ा हम लोग कर सकता है, लेकिन मार नहीं सकता है। मैं समझा पा रहा हूँ मैं क्या कह रहा हूँ? <laughs> एक व्यक्ति हमको कल बोले तो जी घर वालों की जरूरत होती है, कभी कभी हॉस्पिटल जाना होता है, तो मैंने कहा शायद एडमिट हुए होंगे। मैंने कब गए थे? कह रहे दांत के लिए गए थे। कि हमने कहा दांत के लिए एडमिट हुए? हमने कहा एडमिट हुए थे? कहते नहीं गए थे हॉस्पिटल। मैंने visiting hospital is such a big difficulty कि उसके लिए मतलब परिवार की सहायता की बहुत जरूरत होती है। <laughs> दांत में फ्रैक्चर हो गया था क्या? I mean what kind of fears, किस प्रकार के भय को हम पाल रहे हैं, हमको समझ में नहीं आता। आप देखना कि आपका पालन हो ही जाएगा, जिस दिन ना हो उस दिन बताना।
और बताने के लिए भी आपको वाईफाई चाहिए होगा ना। Not that means even that facility, जब वाईफाई मिल रहा है बताने के लिए प्रभु जी हम जी नहीं पा रहे हैं, तो इसका मतलब रोटी की व्यवस्था तो हो ही गई ना। क्यों इतना चिंता व्यक्ति करता है? हम अपने पे भी कभी कभी कब हम आने नहीं देते अपने उसमें, लेकिन कभी आता है तुम कहते रुक जाओ रुक जाओ, रुक जाओ, अभी अभी है, अभी है, जीने के लिए है, घबराओ मत, घबराओ मत। This is the tendency of the mind. जो शाश्वत है उस पर फोकस नहीं करते। यही तो दिक्कत जप में है। जप कर रहे हैं भगवान के साथ, ये क्या हो गया, वो क्या हो गया, ये क्या होगा, वो क्या होगा, वो चिंता चलती रहती है। ये कई बार गुरुजन प्रभु समझाते हैं इस बात को कि आपको जप में ध्यान रखना है, स्मरण रखना है, हमारा कुछ नहीं हो सकता, मतलब हमारे में कोई पर, we are just, we are, <laughs> हमारा कुछ नहीं हो सकता, मैं <laughs> मतलब वी आर इटर्नल बींग्स, <laughs> कुछ घबराने की जरूरत नहीं है, क्या ही हो जाएगा। कम से कम जप के समय तो निश्चिंत होकर भजन करना चाहिए। आप लोगों को कभी चिंता नहीं होती आज खाने में क्या मिलेगा? अरे नहीं भी मिलेगा तो फल खा लोगे, है कि नहीं? जीव क्या, ठीक है, हम आगे बढ़ते हैं। ना ही कहा प्रकट की कोई स्थिति नहीं, अतएव वह अनादि है। इसकी पुष्टि वैदिक साहित्य से होती है। न जायते म्रियते वा विपश्चित, कठोपनिषद। शरीर का ज्ञाता न तो कभी उत्पन्न होता है और न मरता है, वह ज्ञान से पूर्ण होता है। कभी कभी लोग बोलते हैं अरे प्रभु जी ऐसा होगा तो हमारे माता जी को हार्ट अटैक हो जाएगा, ये हो जाएगा। जब मैंने कहा जब होना होगा तो हमारे कुछ नहीं करने से भी होगा और हमारे करने से भी, हमारे करने ना करने से कोई फर्क नहीं पड़ता, जिस पे होता है वो हो ही जाता है। अब मेरी माता जी को हार्ट अटैक मेरी वजह से तो नहीं पड़ा कि मैंने कुछ कर दिया उससे उनको हार्ट अटैक पड़ गया। Everyone is destined. So every day we we keep our focus in this way कि हम आत्मा है, हमें भगवान की भक्ति करनी है और ये सबसे महत्वपूर्ण, बाकी सारी चीज़ें इसके अराउंड से इर्द गिर्द होनी चाहिए बस। वैदिक साहित्य में श्वेताश्वतर उपनिषद में भी परमेश्वर को परमात्मा रूप में प्रधान क्षेत्रज्ञ पतिर्गुणेश, शरीर का मुख्य ज्ञाता तथा प्रकृति के गुणों का स्वामी कहा गया है। स्मृति वचन है, दास भूतो हरे रेवा नान्यस्यैव कदाचन। जीवात्मा सदा भगवान की सेवा में लगी रहती हैं। एक बहुत सुंदर बात यहाँ पे कहूँगा, ये बात सुन करके व्यक्ति को विश्वास होना चाहिए कि अगर हम भगवान की सेवा करने के लिए आगे बढ़े हैं तो भगवान हमारी सहायता करेंगे ही। दिस, दिस फेथ, ये, ये श्रद्धा हमने हमेशा बना के रखनी है। रोज सुनने से, साधना करने से कि हमारे जीवन में जो भी कठिनाई आएगी किसी ना किसी के माध्यम से सहायता, भगवान सहायता करेंगे ही। हम अब जब करना शुरू कर दिए हैं तो भगवान के क्या कहते हैं गोद में है, जो भी कठिनाई आ रही है, कुछ भी आ रही है, तो केवल टेस्ट है, भगवान हमारी सहायता करेंगे ही। और अपने जीवन में देखना कि जब भी कोई टेस्ट आएंगे आप जप करते रहिए, आप जप करते रहिए, धीरे धीरे करके सब रिजॉल्व हो जाएगा। अब यहाँ हम कोई केस स्टडीज़ नहीं बताना चाहते हैं, उससे विस्तार हो जाएगा समय का, लेकिन कभी भी जप को छोड़ना, भगवान के भक्तों की संगत को छोड़ना, ये बिल्कुल भी what is advisable नहीं है।
इसकी पुष्टि भगवान चैतन्य के अपने उपदेशों में भी है। जैसे कि श्रीमन चैतन्य महाप्रभु रूप गोस्वामी और सनातन गोस्वामी का उद्धार करने के लिए ही राम केली तक आए थे। वो Vrindavana नहीं जाना चाह रहे थे, बड़ी लंबी घटना है, लेकिन उन दो लोगों का उद्धार करने के लिए भगवान वहां पे आए थे। Krishna is very personal about each one of us. ये समझ में नहीं आता है, लेकिन है ऐसा ही, हर एक व्यक्ति का उद्धार भगवान करना चाहते हैं। और इसीलिए preaching style should be very personal. यद्यपि क्लास सभी को दी जाती है, लेकिन ध्यान हर व्यक्ति का, हर भक्त का व्यक्तिगत रूप से रखा जाना चाहिए। अगर किसी भी तरह से उसके भजन में समस्या कुछ है, जो सिंसियरली भजन करना चाहते हैं, तो उनकी मदद करनी चाहिए। अगर हमारे पास सामर्थ्य है, और जबर सामर्थ्य का मतलब पैसा नहीं होता है। एक भक्त आज बता रहे थे कि उनको जुकाम है, तो मैंने पूछा कि कौन सा स्वर चल रहा है आपका, भूल गए थे वो। मैंने कहा लेफ्ट चल रहा होगा, हाँ लेफ्ट चल रहा है, राइट कर लो। सच सिंपल थिंग्स। चावल खा रहे हैं क्या, दूध पी रहे हैं क्या? कहता हाँ दूध तो पी रहे हैं। हम मत मत करो, बंद करो। अब आप कहेंगे ये तो मतलब देह के लिए बोल रहे हैं, तो भाई वो बिना अगर देह डिस्टर्ब रहेगा तो कैसे भजन करेगा बताइए। Sometimes it can be that simple. लेकिन एक बात स्मरण रखना आप, जो कोई भी व्यक्ति गंभीरता से भक्ति कर रहा है, ऐसे तो सारे जीव भगवान को बहुत प्रिय हैं, लेकिन जो कोई भी व्यक्ति जप कर रहे हैं, भक्ति कर रहे हैं और हमें अपना मित्र मानते हैं, तो हमें बहुत सहायता करने का प्रयास करना चाहिए, क्योंकि वह जीव भगवान को बहुत अधिक प्रिय है। Even new devotees, even new devotees. अब इसको स्मरण रख सकते तो अच्छा रहेगा। किसी भी तरह से आप सहायता करेंगे तो हमारी भक्ति में उत्थान होता है। इसकी पुष्टि, हाँ ये पढ़ लिया हमने। अतएव इस श्लोक में ब्रह्म का जो वर्णन है वह आत्मा का है, और जब ब्रह्म जीव आत सॉरी जब जब ब्रह्म शब्द जीवात्मा के लिए व्यवहृत होता है और उपयोग किया जाता है, तो यह समझना चाहिए कि वह आनंद ब्रह्म न होकर विज्ञान ब्रह्म है। आनंद ब्रह्म ही परब्रह्म भगवान है, उनसे आनंद प्रकट होता है। ये सब बातें यहाँ पे है। तो अब आपने जीवात्मा के बारे में कुछ सुना और इसको समझेंगे तो फिर आगे मोक्ष की प्राप्ति होती है। स्टॉप। फिर कोई प्रश्न है नहीं मेरे ख्याल से, सब लोग समझ गए। विज्ञान ब्रह्म है जीवात्मा और आनंद ब्रह्म है भगवान। Systematically reading Prabhupada books, kindly explain how. अच्छा प्रश्न है। प्रभुपाद के ग्रंथों को क्रमबद्ध तरीके से कैसे पढ़ें? अच्छा अच्छा अच्छा। <laughs> वरुण प्रभु ने एकदम उत्तर दे दिया, तो अभी क्या कर रहे हैं?
अभी क्या ऐसा है कि हम तेरहवें अध्याय से शुरू किए हैं या इंट्रोडक्शन की शुरुआत से शुरू किए हैं? सिस्टमैटिक मतलब शुरुआत से। तो नहीं, कोई बात नहीं। वैसे तो कुछ एक नियम बनाए हैं, कुछ क्रम बनाए हैं परम पूज्य भक्ति रसामृत महाराज, वो भी है। उस, उसी क्रम से वहाँ भी पढ़ाया गया है, कृष्ण इंट्रोडक्शन ग्रुप में है वो सब पुस्तकें, प्रभुपाद की छोटी बुक्स पढ़ाई गई थी, तो उसको पढ़ सकते हैं। और नहीं तो bhagavad gita तो पढ़ाई जा रही है, है कि नहीं? तो क्रम से सुनते चले जाइए। जिस व्यक्ति ने bhagavad gita को क्रम से पढ़ा है उसके मन में कोई डाउट बचेगा नहीं। भगवान के संबंध में, जीवात्मा के संबंध में, प्रकृति क्या है, काल क्या है, सब कुछ क्लियर हो जाएगा। पांच टॉपिक समझने, बस पांच टॉपिक हैं, बताइए। कोर्स में कुछ ज़्यादा है भी नहीं, पांच टॉपिक हैं, सिलेबस छोटा सा है, करके आप भगवान की प्राप्ति कर लेंगे। दस छठा टॉपिक भी नहीं है। एक हाँ, माइक भी पूछेगा, माइक दीजिए। इधर प्रश्न, ब्रह्मणो ही प्रतिष्ठा हम, ये ब्रह्म भी तो लॉर्ड के अधीन है। अच्छा प्रश्न है कि ब्रह्मणो ही प्रतिष्ठा हम भगवान कहते हैं, वहां उस श्लोक को तो आप टीका पढ़ लीजिएगा पीडीएफ में, या फिर मैं जब आप पढ़ाऊंगा तब देखिएगा, बड़ा इंटरेस्टिंग है। एक है कि ब्रह्म ज्योति की प्रतिष्ठा भगवान है और दूसरा ब्रह्म अर्थात जीवात्मा की प्रतिष्ठा भी भगवान है। उसको वहां समझाएंगे तो आप पढ़ लीजिएगा, या फिर आप आगे से अपने से पढ़ लीजिएगा। ये फोर्टीन अध्याय में बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है। हाँ बोलिए, कुछ कह रहे थे।
Hare Krishna.
हाँ हाँ
यहाँ पे हम देख रहे थे कि ज्ञेय वस्तु आत्मा है और
यस, परमात्मा भी है, लेकिन अभी यहाँ पे आत्मा है। यस,
और जो जान रहा है वो भी जो है आत्मा है।
हम्म,
और यहाँ पे देखते हैं जब हम कुछ भी चीज़ को समझते हैं तो बुद्धि से समझते हैं, और जिसमें बुद्धि नहीं है वो फिर ज्ञाता, ज्ञेय वस्तु वो ज्ञाता कैसे समझ।
यस, समझ गया। यानी कि इस जगत में हम त्रिपुटी देखते हैं, ज्ञाता, ज्ञान और ज्ञेय। रिलेटिव वर्ड है ना, कि वो वस्तु है वो मुझसे भिन्न है और उसका मैं ज्ञान कर रहा हूं। जैसे ये कैमरा मुझसे अलग है, अग्रीड। लेकिन आप यह भी तो देखिए कि जीवात्मा जो मुक्तात्मा है वह स्वयं अपने गुणों का अनुभव करती है विदाउट एनी बुद्धि। विदाउट एनी बुद्धि मतलब बिना भौतिक बुद्धि के। हम जो आप समझते हैं ज्ञाता, ज्ञान और ज्ञेय, वो कहाँ पे है? वो मटेरियल वर्ल्ड में है, जिसमें हम अपनी बुद्धि और इंद्रियों के द्वारा इस जगत की वस्तुओं को समझते हैं। लेकिन यहाँ पे उस, उस तरह की समझावट क्या उसमें थी जो बीस गुणों में थी, बीस ज्ञान की स्वतंत्र थी? अमानित्व, अदम्भित्व, यह तो ज्ञान की विधि हमें नहीं सिखाई गई ना। आपने फिजिक्स तो पढ़ी होगी, तो फिजिक्स में पढ़ाया गया था सबसे पहले तुम मान की अपेक्षा मत करो, नहीं पढ़ाया गया। तो आप ये देखिए ना, ज्ञान की विधि भी थोड़ी ट्रांसेंडेंट, थोड़ी नहीं, बिल्कुल ट्रांसेंडेंटल है कि नहीं? आप और मैं जिस तरह से जगत में चीजों को जान रहे हैं, क्या उस तरह से आत्मा का ज्ञान हो रहा है?
क्या फोन को जानने के लिए आपको अमानी होना होगा, अदम्भित्व होना पड़ेगा? तो आप जो ज्ञान के साधन पहले आप पकड़िए, वो जो ज्ञान का साधन बोला जा रहा है वो उसका स्टाइल भी देखिए ना कितना अलग है, ट्रांसेंडेंटल है कि नहीं। अमानित्व, अदम्भित्व, शांति, सहन करना और आर्जवम सरल होना काफी इंटरेस्टिंग है, भक्ति करना। तो जो आपने आठ गुण भगवान आत्मा के सुने उसका बोध हो रहा है क्या हम लोग को? उसका तो बोध नहीं हो रहा है। तो जिस चीज से, जिस, जिन चीजों का बोध हमारी बुद्धि के द्वारा हो रहा है वह गुण तो आत्मा की बुद्धि नहीं पकड़ पा रही है। मेरी बात समझ पा रहे हैं? मैं पाप रहित हूं, मैं बुढ़ापे से रहित हूं, मुझे प्यास नहीं लग रही, अभी पानी पिया था, मुझे भूखा, भूख नहीं लग रही है, मुझे भूख नहीं लग रही है, क्या ये बुद्धि कभी मानी? मेरी बुद्धि तो ये मानने को तैयार नहीं कि तुम एक टाइम केवल फल खा के रह सकते हो, महावीर तक नहीं मान रही। मैंने बहुत प्रयास किया लेकिन ना, आप रह लेते हो लेकिन हम तो एक टाइम भी नहीं रह सकते। दो टाइम अन्न के बीच में फल खा सकते हैं लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि एक टाइम खा के, मेरी बुद्धि मानने को तैयार नहीं, तुम कमजोर हो जाओगे, तुम ये हो जाएगा, तुम हो जाएगा। सो आप देख सकते हैं कि बुद्धि बहुत ही चीज़ों को पकड़ रही है, लेकिन जो हमने आत्मा की अनुभूति के बारे में बात करी उसको वहां से पकड़िएगा। छठे अध्याय से, what is that? सुखम आत्यंतिकम यतद बुद्धि ग्राह्यम अतीन्द्रियम। तो वो एक अलग प्रकार की बुद्धि, वो दिव्य बुद्धि है, दिव्य इंद्रियां हैं जिसके द्वारा आत्मा का बोध होता है। जो हम शास्त्र समझ रहे हैं वो क्या है? वो भगवान की भक्ति है, वो दिव्य बुद्धि से है। आप देखो ना प्रैक्टिकली बुद्धि कहाँ क्या प्लान करती है, कैसे भोग मिलेगा। शास्त्र जब हम सुन रहे हैं, बोल रहे हैं, तो उससे भगवान की कृपा हमको प्राप्त हो रही है। और ये शास्त्र सुन रहे हैं, बोल रहे हैं, लेकिन इससे जब भगवान, इससे हमारी जो हृदय की अविद्या है वह नष्ट हो रही है, और इसके जब वो नष्ट होगी तो धीरे धीरे करके आत्मा का बोध साक्षात होने लग जाएगा। समझ रहे हैं ना बात? वो भौतिक, भौतिक बुद्धि, अगर भौतिक बुद्धि से समझ रहे होते तो अनादिकाल से बड़े हुए हैं अब तक, क्यों नहीं समझ पा रहे हैं? आप विचार कीजिए, आप भागवतम सुन ही रहे हैं, ब्रह्मा जी तो बुद्धि तत्व से ही बने हुए हैं, फिर भी नहीं समझ पाए कि वह कौन है, अपने को नहीं समझ पाए, नहीं समझ पाए ना, वो भी तो आत्मा है, नहीं समझ पाए। तो अब बड़ा स्पष्ट है कि जिस व्यक्ति का पूरा शरीर ही बुद्धि तत्व से बना है, उसकी बुद्धि भी नहीं पकड़ में आया कि वह कौन है। फिर भगवान ने क्या कहा? तपस्या करो। आप उसमें देखेंगे तपस्या का मतलब था भगवान में अपने मन को लगाया, तब वो समझ पाए कि भगवान कौन है, मैं कौन हूँ। I hope this very clear. तो बुद्धि को भगवान में लगाना, that's a different procedure, that's a transcendental procedure, पूरा दिव्य प्रोसेस है। और बुद्धि को ऐसे दौड़ाना कि ये, ये वस्तुएं क्या है, हम नहीं समझ पाएंगे। ठीक है, ओके। यहाँ क्या पूछते हैं, why Prabhupada books called small books, it is big without, it is big without knowledge, it is, it is big about knowledge. अरे प्रभुपाद बुक्स को स्मॉल नहीं कह रहे हैं, प्रभुपाद जी की कुछ छोटी पुस्तकें हैं, छोटी पुस्तकें मतलब वो साइज में छोटी हैं, ये नहीं कह रहा हूँ कि ज्ञान में छोटी है।
ये नहीं कहा कि ज्ञान में छोटी है, खाली ये बोल रहा हूँ कि वो साइज में छोटी है, मतलब वॉल्यूम में। हाँ, वहाँ भी प्रभुपाद आत्मा के बारे में बताते हैं। फाइव टॉपिक्स कौन से हैं प्रभु जी? अच्छा, ईश्वर, प्रकृति, जीव, ऐसे नहीं बोलना चाहिए, ईश्वर, जीव, प्रकृति, काल और कर्म, ये पांच टॉपिक हैं। ब्रह्मणो प्रतिष्ठा वाले श्लोक के ऊपर की मध्वाचार्य की टीका में ब्रह्म को लक-, लक्ष्मी कहते हैं, वो क्लियर कीजिएगा। अच्छा अच्छा, अरे तो बहुत अभी अभी रुक जाओ भाई, अभी तेरह अध्याय कर रहे थे, चौथे अध्याय के श्लोक पे जो पढ़ा है वो तो पढ़ लीजिए। ये लाइन समझ नहीं समझ आई, ज्ञाता अर्थात आत्मा तथा परमात्मा दोनों ही हैं। ज्ञान से मनुष्य, इस ज्ञान से मनुष्य जीवन अमृत का आस्वादन कर सकता है। हिंदी में थोड़ी मिस्टेक है, वो ठीक से नहीं है। जब व्यक्ति आत्मा और परमात्मा को जानता है तब वह अमृत मनुष्य जीवन में जान पाएगा और वह अमृत का आस्वादन कर सकता है, ये कहा जा रहा है। हाँ बोलिए, ऑन तो कर लिए।
प्रभु जी आपने कहा कि <clears throat> जैसे हम भक्ति कर रहे हैं, माला लिए हैं, तो हमारा कभी भी कुछ भी कुछ नहीं हो सकता है,
मैंने ऐसा नहीं कहा कि हम, हाँ, ठीक है, हाँ बोलिए, हाँ हाँ, हाँ, हम पेट तो खराब हो ही सकता है, हाँ हाँ हाँ
लेकिन हाँ ऐसा ऐसा महसूस भी होता है, साहस भी आती है, लेकिन कभी-कभी जैसे कुछ अच्छा काम हो जाता है या कोई अच्छा नियत से काम कर रहे हैं और उसमें कुछ गड़बड़ी आ जाती है, तो अपने को फील होता है कि अरे ऐसा क्यों हो गया, या अच्छा होता है तो ईगो होता है कि अहंकार होता है कि हमने किया, ये फीलिंग नहीं जा रही है।
हाँ। देखिए, जब आप कोई अच्छा कार्य करते हैं और वो है खराब हो जाता है तो मन में भावना आती है कि यह क्यों हो गया, और अच्छा कार्य करते हैं और हो जाता है तो सोचते हैं हमने किया।
हाँ, क्यों हो गया।
तो ये प्रश्न कर नहीं करते कि जब अच्छा कार्य कर रहे थे तो खराब क्यों हो गया, अगर हम ही कर रहे थे तो। अगर हम ही कर रहे थे, सो विचार कीजिए, अगर हम ही कार्य करना चाहते थे, अच्छा बुरा जो भी कार्य है, तो अब अगर हम ही कर रहे थे तो हम तो खराब करना चाह नहीं रहे थे। <laughs> जरा विचार कीजिए, है कि नहीं, तो फिर भी खराब हो गया कि नहीं। आप लोग मान लीजिए अपने लिए भोजन बना रहे हैं, मतलब बीच में भगवान को भोग लग जाएगा ऐसा सरकार, <laughs> ठीक है, लेकिन ईमानदारी की बात करें कि अपने लिए बना रहे हैं, अब चाहते हैं कि उसमें खूब नमक पड़ जाए, माता जी लोग नहीं नहीं चाहते हैं, फिर भी नमक ज़्यादा हो जाता है, ये कभी-कभी भूल ही जाते हैं कि नमक डाले कि नहीं डाले, तो आप खराब नहीं बनाना चाहते हैं, फिर भी गड़बड़ हो जाता है। इसका मतलब ये सी बुद्धि लगा, हमको लगा लेना चाहिए कि यह कार्य केवल हम नहीं कर रहे। मैंने नहीं कहा कि हम कर ही नहीं रहे हैं, इच्छा हमारी थी, लेकिन केवल हम कर रहे हैं ऐसा नहीं है। तो बार बार सुन करके व्यक्ति को याद आ जाता है कि भाई हम केवल नहीं कर रहे हैं, इसीलिए तो हम लोग मंगलाचरण करते हैं। इसीलिए मैंने आप लोग कई बार बताया कि नाम उच्चारण, आपका नाम व्रत पूरा होने पर स्मरण रखना चाहिए कि इस भाई कृष्ण मर्सी, कृष्ण की कृपा से पूर्ण हुआ। हर दिन जब याद रखेंगे तो याद रहेगा। अभी देखिए, देखिए कितनी सुंदर बात है। अभी एक भक्त कह रहे हैं, आत्मा के आठ गुण एक बार याद, याद दिला दीजिए। <laughs> अभी पढ़ाया, अभी पढ़ाया और भूल गई आत्मा। अरे आप अपने ही गुणों को नहीं याद रख पा रहे हैं। <laughs> ये देख, देख रहे हैं, देख रहे हैं आप प्रभु, राजेश प्रभु, आत्मा अपने ही गुणों को भूल रही है। <laughs> तो, तो अब देखिए कितने आलसी आत्मा है यहाँ पे। पीडीएफ दिया हुआ है, है ना, और फिर कह रहे आप फिर से याद दिलाइए, हम याद भी नहीं करेंगे क्योंकि हम दोबारा पीडीएफ पढ़ने वाले भी नहीं इस जीवन में, नहीं पढ़ाएंगे, पढ़ लेना दोबारा पीडीएफ। एक गुण हम आपको याद दिला देते हैं, क्या था वो गुण? <laughs> विजरा, बुढ़ी नहीं होती, प्यास, चलिए गिन लेते हैं। विजर, पाप रहित, बुढ़ापा रहित, भूख रहित, प्यास रहित, सत्य संकल्प, सत्य काम, छह तो याद हो गए मेरे को। और कौन सा था? व्याधि रहित भी होगा, सात, बाकी दो हम छह, हम भी छह तक पहुंचे, उसके बाद तो भूल गए। How did Brahma ji concentrate on Bhagwan by not knowing him? इसकी व्याख्या ब्रह्म संहिता में लिखी हो। पहले गए, बड़े परेशान हुए, तो उनको गोपाल गायत्री मंत्र पहले हुआ, उसके बाद, उसके बाद उनको ब्रह्म गायत्री मंत्र, ब्रह्म गायत्री नहीं, काम गायत्री मंत्र सुनाया गया था। The concept that you explained about man being sukshma than buddhi, man is not sukshma than buddhi. मन से बुद्धि अधिक सूक्ष्म है। So buddhi knows everything about man and आत्मा ने परे than buddhi. Book सूक्ष्म can be understood by the thing bigger than it. Please explain again. देखिए मैंने ये कहा कि मन इंद्रियों से परे मन है, मन से परे बुद्धि है और बुद्धि से परे आत्मा है। तो बुद्धि से आत्मा ग्राह्य नहीं है, मतलब भौतिक बुद्धि से। लेकिन बुद्धि योग जो भगवान प्रदान करते हैं, जब हम लोग भगवान की भक्ति करते हैं तो वहां भगवान स्वयं ज्ञान दे रहे हैं, हम बुद्धि से ज्ञान नहीं आ रहा है। हम लोग पढ़े ना टेंथ अध्याय में, बुद्धि योगम ददामि तम ये न माम उपयान्ति ते। एक उसके आगे वाला श्लोक क्या था? तेषाम, what is that? तेषाम एवानुकंपार्थम अहम अज्ञानजम तमः नाशयामि आत्मभावस्तो ज्ञान दीपेन भास्वता। जो भक्त भगवान के श्रवण कीर्तन में रुचि रखते हैं वो तो उन पर ही कृपा करने के लिए भगवान अंदर ही बैठे हुए सारे अज्ञान को नष्ट कर देते हैं। अब समझ में आया कि आत्मा का बोध कैसे होता है। हम लोग श्रवण कीर्तन कर रहे हैं लेकिन अंदर से भगवान प्रसन्न होकर के अज्ञान को नष्ट करने लग जाते हैं। ये बात है। इट्स नॉट कि हम अपनी बुद्धि के द्वारा भगवान को पकड़ लेंगे, नहीं तो बुद्धि तो ब्रह्मा जी भी नहीं समझ पाए थे। Okay, so we'll stop here. Shrimad Bhagavad Gita की जय, Srila Prabhupada की जय, निताई गौर प्रेमानंदे।